Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 4 की EVs book chapter 26 defence officer wahida। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। defence officer wahida यानी कि फौजी Wahida. Have you ever seen her photograph anywhere? क्या आपने इस फोटोग्राफ को कहीं भी देखा है? ये जो फोटोग्राफ है क्या आपने इसे कहीं भी देखा है? She is lieutenant commander Wahida Prism, doctor in the Indian Navy. तो यह है लेफ्टिनेंट कमांडर वाहिदा प्रिज्म जो कि इंडियन नेवी में डॉक्टर है। She is one of the few women who has worked on a naval ship. तो यह कुछ वुमेन्स में ही एक है जिन्होंने नेवल शिप में काम किया। नेवल शिप यानी कि समुद्री जहाज पे काम किया। She is the first woman to lead a parade. तो यह फर्स्ट वुमेन है जिन्होंने कि पैरेड करवाया, पूरा का पूरा पैरेड करवाया। This is considered to be a very big honour in the armed forces. तो यह एक आर्म्ड फोर्सेस के लिए बहुत ही बड़ी सम्मान की बात होती है, ठीक है। तो हम ये जानते हैं कि पहले फोर्स कितने तरह का होता है। फोर्स तीन तरह का होता है, ठीक है। एक तो होता है आर्मी, दूसरा एयरफोर्स, तीसरा नेवी। तो देखिए तीनों का अलग-अलग काम होता है। जो आर्मी वाले होते हैं तो आर्मी जो होता है वो लैंड से वॉर करता है, ठीक है, ज़मीन पे रह के वॉर करता है। और जो एयरफोर्स होते हैं तो वो ऊपर से आसमान से वॉर करते हैं, ठीक है। और जो नेवी के होते हैं वो अंडर वाटर वॉर करते हैं, ठीक है, समुद्र के नीचे, ठीक है। तो ये सारे का जो है, है ना, तीनों फोर्स का अलग-अलग काम होता है। We specially spoke to Wahida for this book. तो हम लोगों ने स्पेशली, अ, वाहिदा से इस बुक के बारे में कहा, ठीक है। Let us read what we spoke. तो हम लोगों ने क्या कहा चलिए अब जानते हैं, ठीक है। क्या पूछते हैं, अ, वाहिदा से ही हम लोग जानते हैं इसके बारे में। तो क्वेश्चन देखिए क्या पूछते हैं कि Wahida tell us something about your childhood and school. तो वाहिदा अब हम लोगों को बताइए अपने स्कूल के बारे में और चाइल्डहुड, चाइल्डहुड के बारे में, बचपन के बारे में कुछ बातें। अब वाहिदा बता रही है कि I come from a very small village called, uh, Thanna Mandi. तो मैं एक बहुत ही छोटे से गांव से आई हूँ, ठीक है, जिसका नाम है Thanna Mandi. This is in Rajo-, Rajouri district of Jammu and Kashmir. तो यह है रजौरी डिस्ट्रिक्ट में जो कि जम्मू एंड कश्मीर में है। I did my schooling from a government school. तो मैंने अपनी स्कूल की पढ़ाई एक गवर्नमेंट स्कूल से की। Most of the girls from the village studied in my school. तो ज़्यादातर लड़कियां जो कि विलेज की जो ज़्यादातर लड़कियां थी वो मेरे साथ ही मेरे स्कूल में ही पढ़ाई करती थी। However, few of them ever thought of what they would do after finishing school. तो उनमें से कुछ ही लड़कियाँ ऐसी थी जो कि ये सोचती थी कि अब वो स्कूल फिनिश करने के बाद क्या करेंगी। I always wanted to become some someone special and move forward in life. तो मैं हमेशा कुछ बनना चाहती थी, कुछ स्पेशल बनना चाहती थी और मैं आगे कुछ करना चाहती थी, अपने लाइफ में आगे बढ़ना चाहती थी। I was very interested in higher studies and wanted to complete the tenth class. तो मैं अपना हायर स्टडीज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड थी और मैं अपने टेंथ क्लास को कंप्लीट करना चाहती थी। In my area it was a new thing at that time. तो उस समय ये सब चीज़ जो है ना मेरे एरिया में बहुत एक नया चीज़ था, ठीक है। वो बताती है my mother and father had to face many problems because of this. तो इन आ, मेरे जो मम्मी पापा थे तो वो बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस करते थे। We ever had to move out of our village. तो हम लोगों को अपना गांव भी छोड़ना पड़ा। We then went to live with my grandmother in Rajouri. तो हम लोग उस समय क्या था कि हम लोग अपने ग्रैंड मदर के पास रजौरी चले गए, वहीं रजौरी में रहते थे अपने ग्रैंड मदर के पास। I did my twelfth class from there. तो मैंने अपना ट्वेल्थ क्लास वहीं से किया कंप्लीट। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या पूछते हैं कि so you always thought differently right from the beginning. तो देखिए अब इसमें पूछा जाता है कि आप स्टार्टिंग से ही कुछ डिफरेंट करना चाहती थी, ठीक है। क्वेश्चन पूछे कि आप स्टार्टिंग से ही कुछ डिफरेंट करना चाहती थी, तो वहीदा बताती है कि ever when I was very young I wanted to do something different. तो बताती है कि जब मैं यंग थी तो तभी से मैं कुछ डिफरेंट करना चाहती थी। I was very fond of riding a motorcycle. तो मुझे मोटरसाइकिल का बहुत ही शौक था। वी आर थ्री सिस्टर्स, मैं थ्री हम लोग थ्री सिस्टर्स थे। My father wanted one of us to become a doctor and one a teacher. तो मेरे फादर जो थे वो एक को डॉक्टर बनाना चाहते थे और एक को टीचर बनाना चाहते थे। He wanted the third daughter to become a lawyer और ज्वाइन द पुलिस फोर्स। और वो चाहते थे कि उनकी जो थर्ड डॉटर है वो चाहे तो लॉयर बने या वो पुलिस फोर्स ज्वाइन करे। I have become a doctor in the Indian Navy and my sister is in the Jammu police force. तो देखिए वो बताती है कि मैं तो डॉक्टर बन गई इंडियन नेवी में और जो मेरी सिस्टर थी तो वो जम्मू पुलिस फोर्स, ठीक है, जम्मू में वो पुलिस बन गई, ठीक है।
क्वेश्चन है अब कि how did you become a doctor, तो आप डॉक्टर कैसे बनी? तो वाहिदा बताती है कि I worked very hard, तो मैं बहुत हार्ड वर्क करती थी। My friends and family members helped me a lot, तो मेरे फ्रेंड्स और मेरे जो फैमिली मेम्बर्स थे उन्होंने बहुत ही ज़्यादा हेल्प किया मेरा। I got admission in Jammu medical college, और मैंने जम्मू मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लिया। I studied for five years and did my M B B S, तो मैंने फाइव ईयर्स स्टडी किया वहाँ पे और, अ, मैंने एम बी बी एस किया। तो देखिए M B B S, M B B S का फुल फॉर्म क्या होता है? अ, bachelor of, bachelor of, a, medicine और बैचलर ऑफ सर्जरी, ठीक है। तो क्वेश्चन है अब कि how did you get into the defence forces, तो आप डिफेंस फोर्स में कैसे आई? Didn't your family stop you, तो क्या आपके फैमिली ने आपको रोका नहीं? तो अब देखिए वाहिदा क्या बताती है, oh no, they felt that a job in the forces would be the best thing for me. तो नहीं, उन्होंने सोचा कि ये जो, अ, जॉब है, फोर्स में जो जॉब है वो बहुत ही अच्छा चीज़ है, एक बेस्ट थिंग है मेरे लिए। When I was very small I would see army officers in our village, तो जब मैं बहुत छोटी थी तभी से मैं अपने विलेज में आर्मी ऑफिसर को देखती थी। I wanted to be like them, तो मैं भी उनके जैसा बनना चाहती थी। This was really a very big dream for me, तो ये सच में बहुत ही, अ, जो है एक ड्रीम था मेरे लिए, बहुत बड़ा सा ड्रीम था। While in school I attended camps, climbed mountains and was a girl guide. तो देखिए बताती है कि मैं स्कूल में एट, अ, कैंप अटेंड करती थी, ठीक है, और माउंटेन में जो है चढ़ाई के बारे में सोचती थी और जो गर्ल गाइड, अ, यानी कि गर्ल के लिए गाइड करना चाहती थी। After I became a doctor I appeared for an interview to join the armed forces. तो, अ, ब-, बता रही है कि जब मैं, अ, डॉक्टर बनी, डॉक्टर बनने के बाद मैंने एक इंटरव्यू में अपीयर किया, ठीक है, इंटरव्यू ज्वाइन किया और आर्म्ड फोर्स, आ, एक इंटरव्यू दिया और आर्म्ड फोर्स ज्वाइन किया। I got selected there and received a training for six months. तो मैंने जो है ना वहाँ पे सेलेक्ट, मैं सेलेक्ट हुई और मैं थ्री, अ, सिक्स मंथ का ट्रेनिंग रिसीव की, ठीक है, यानी कि जो इसका ट्रेनिंग होता है वो सिक्स मंथ का होता है, तो वो ट्रेनिंग भी की। इसके बाद है क्वेश्चन कि why did you join the Indian navy, तो आपने इंडियन नेवी क्यों ज्वाइन किया? Do you not have to live on the naval ship, तो आप do you not have to live on the naval ship, तो आप क्या नेवल शिप में नहीं रहना चाहती थी?
तो देखिए अब वहीदा बताती है कि well I am very fond of travelling, तो मुझे ट्रैवलिंग का बहुत शौक था। I like to see different places, मैं डिफरेंट प्लेसेस देखना चाहती थी। I wanted to go to far off places, मैं दूर दूर तक जाना चाहती थी। I was born in the hills and now I am working in sea. तो मेरा जन्म जो है वो हिली एरिया में हुआ है, ठीक है, हिल्स में हुआ और मैं काम करना चाहती हूँ, ठीक है, मैं आ, समुंदर में काम करना चाहती हूँ। I really enjoy it, और मैं इसे एंजॉय करना चाहती हूँ, ठीक है। अब देखिए very few lady officers have worked on a ship, तो बहुत ही कम लेडी ऑफिसर्स हैं जो कि शिप में काम करती हैं, शिप पर, ठीक है। I am one of them, मैं उनमें से एक हूँ। Earlier women were not allowed to go on naval ships, जो पहले की जो वुमेन्स होती थी, ठीक है, तो वो नेवल शिप में उन्हें जाना अलाउड नहीं था, वो नहीं जाना चाहती थी। When an opportunity was given I myself went forward and gave my name. तो जब मुझे अपॉर्चुनिटी मिला, ठीक है, अपॉर्चुनिटी दिया गया, तो मैं अपने आप को अपना नाम करना चाहती थी, मैं आगे जाना चाहती थी, ठीक है। I even want to go in a submarine, तो मैं एक आ, मैं सबमरीन में जाना चाहती थी। सबमरीन जो होता है वो अंडर वाटर होता है, ये एक तरह का जो होता है जो जिसे बोलते हैं हिंदी में पनडुब्बी, जो बिल्कुल ही चारों ओर से पैक होता है, ठीक है, वो बिल्कुल नीचे ही चलता है समुद्र के नीचे। I want to do everything which people think women can not do, तो मैं हर चीज़ करना चाहती थी। लोग जो सोचते थे कि जो वुमेन नहीं कर सकती, तो मैं हर काम करना चाहती थी। At present women are not allowed to go in submarines, but whenever it is allowed I will certainly go. तो देखिए प्रेजेंट में बोला जाता था कि कि वुमेन्स को अलाउ नहीं है सबमरीन में जाना, ठीक है। तो ये बताती है कि मैं आ, मैं बिल्कुल ही जाना चाहती थी, ठीक है, मैं जाऊंगी, वो ऐसा कहती थी। अब देखिए फिर क्वेश्चन है कि so what happened to your degrees of MBBS, तो अब क्या होगा आपकी डिग्री का, जो एमबीबीएस का जो डिग्री है उसका उसका क्या हुआ, ठीक है। ये कहा जा रहा है कि आपके एमबीबीएस डिग्री का क्या हुआ। तो वहीदा बोलती है I am a doctor but in Indian Navy a naval doctor does not just give medicine to patient. तो देखिए मैं एक डॉक्टर, वहीदा बोलती है कि मैं एक डॉक्टर हूँ, लेकिन इंडियन नेवी में ऐसा नहीं है कि डॉक्टर जो होते हैं वो सिर्फ मेडिसिन के लिए पेशेंट को मेडिसिन ही देते हैं। She is in fact a medical officer, तो इनफैक्ट वह जो है ना एक मेडिकल ऑफिसर है।
The ship goes to sea for three four months at a time. तो क्या होता है, शिप जो है ना वो चला जाता है यानी कि थ्री से फोर मंथ के लिए, ठीक है। There it is my responsibility to make sure that everybody on the ship stays fit and healthy. तो ये जो है मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी होता था कि हर कोई शिप में बिल्कुल ही फिट एंड हेल्दी रहे। I carry out medical checkups of all the officers and soldiers. मैं हमेशा जो है मेडिकल चेकअप करती रहती थी, जो भी ऑफिसर्स एंड सोल्जर्स होते थे सभी का। I always have to make sure that cleanliness is maintained on the ship. मैं हमेशा जो है शिप में जो साफ़ सफाई होता था उसे मेंटेन करती रहती थी। I have to ensure that no garbage collects and there are no rats on the ship. तो मैं हमेशा जो है ये देखती रहती थी, इंश्योर रहती थी कि गार्बेज कलेक्ट यानी कि गार्बेज नहीं हो और ना ही आ, कोई रैट्स हो शिप पे, ठीक है। Rats and garbage can spread diseases. जो गार्बेज होते हैं और रैट्स जो होते हैं वो डिजीजेज जो है वो फैलाते हैं, ठीक है। I must keep everybody ready for any medicine emergency on the ship. तो मैं हमेशा हर किसी के लिए रेडी रहती थी, ठीक है। मेडिसिन, इमरजेंसी मेडिसिन वो भी शिप पे रखती थी। In case there is an accident on the ship like a fire, everybody must be ready to deal with it. तो अगर देखिए कोई भी किसी भी तरह का जो है इनकेस कोई भी एक्सीडेंट हो जाता था शिप पे लाइक ए फायर, तो हर कोई जो है ना तैयार रहता था। अब देखिए क्वेश्चन है कि is there a hospital on the ship. तो शिप पे क्या हॉस्पिटल भी होता है? तो Wahida, first aid is given on every naval ship. First aid जो होता है वो हर नेवल शिप को दिया जाता है। Each ship has one doctor and two और थ्री असिस्टेंट्स। तो देखिए उसमें जो होता है ना शिप पे एक डॉक्टर होते हैं और टू या थ्री असिस्टेंट्स होते हैं। Necessary medicines and some equipment are also available. Necessary medicines जो होते हैं और कुछ जो है इक्विपमेंट वो हमेशा अवेलेबल होते हैं। All these things are kept in a small room. तो ये सारी चीज़ें जो एक स्मॉल रूम में रखा जाता है।
फिर क्वेश्चन है कि you are the first woman to lead a parade, you must have worked very hard for this. तो आप एक ऐसे वुमेन हैं जिन्होंने कि पैरेड करवाया, ठीक है। तो ये बहुत ही हार्ड चीज़ हो, होगा आपके लिए, यह करना बहुत ही हार्ड काम होगा। वाहिदा बोलती है my seniors gave this opportunity to me after seeing my performance for three years. तो ये जो है ना, ये अपॉर्चुनिटी मेरे सीनियर ने मुझे दिया, जो उन्होंने थ्री इयर्स मेरा जो परफॉर्मेंस देखा उसके बाद। I felt happy that they had chosen me and showed faith in me. तो ये इसके लिए मैं बहुत ही ज़्यादा हैप्पी हूँ जो उन्होंने मुझे चूज़ किया और मुझ पे विश्वास किया। So I practised very sincerely. तो मैं बहुत ही ज़्यादा सिंसियरली प्रैक्टिस करती हूँ, ठीक है। मैंने बहुत ही ज़्यादा अच्छे से प्रैक्टिस किया। अब क्वेश्चन है कि tell us something about that parade. तो अब पैरेड के बारे में कुछ चीज़ें बताइए। तो वाहिदा बताती है कि in a parade four platoons march behind the leader. तो देखिए पैरेड में क्या होता है, फोर प्लेटून्स जो होते हैं वो लीडर के पीछे पीछे चलते हैं, ठीक है, मार्च करते हैं। Thirty six commands have to be given during the entire parade. अब देखिए पैरेड के बीच में थर्टी सिक्स कमांड दिए जाते हैं उन्हें। These must be given in a very loud voice so that it is heard till the rear. ठीक है, तो ये जो होता है ना कमांड, ये बहुत ही लाउडली बोला जाता है। The voice should also reach the spectator spectator sitting on the other side of the ground. तो ये वॉइस जो है ना, स्पेक्टेटर जो वहाँ दूसरे साइड में जो बैठे रहते हैं ग्राउंड के, उन्हें उनके तक पहुँचना चाहिए, ठीक है। उसके बाद फिर क्वेश्चन है कि didn't you feel nervous leading four platoons. तो क्या आप जो है ना नर्वस नहीं होती थी जो लीडिंग करवाती थी जो प्लेटून्स को, तो उसके लिए आप नर्वस नहीं होती थी? तो वहीदा बोलती है I was not nervous but one has to shout thirty six commands. तो मैं नर्वस नहीं होती थी, ठीक है, क्योंकि मुझे थर्टी सिक्स कमांड्स भी आ, करवाने थे। If you forget even one the entire parade can get spoiled. अगर तुम एक भी कमांड अगर भूल जाते, ठीक है, तो जितना भी इंटायर पैरेड जो है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाता, ठीक है। I practised every morning and evening for a month. तो मैं मंथ में हर मॉर्निंग और इवनिंग प्रैक्टिस करवाती थी। But I have been participating in parades since school. तो मैं, अ, अ, मैं, मैं स्कूल में पार्टिसिपेट किया करती थी, ठीक है, पैरेड में। उसके बाद है क्वेश्चन कि what is the meaning of the word prism in your name. तो आपके, अ, नाम में जो प्रिज्म है, ठीक है, एक वर्ड है जो प्रिज्म, उसका मीनिंग क्या है? तो वाहिदा बोलती है कि my father gave this name to me. तो मेरे फादर जो है उन्होंने मुझे यह नाम दिया। A prism is a kind of glass which reflects seven colours. तो देखिए प्रिज्म जो होता है ना वो एक तरह का जो ग्लास का प्रकार है, ठीक है, काइंड ऑफ ग्लास है जो कि रिफ्लेक्ट करता है सेवन कलर्स को, जिसमें सेवन कलर्स होते हैं। My father wanted me to be like a prism and that is why he started calling me by this name, uh, from my childhood itself. तो वो बोलती है कि मेरे, अ, पापा जो है वो चाहते थे कि मैं प्रिज्म के तरह बनूं, ठीक है, तो उन्होंने ही मुझे यह नाम दिया और वो बचपन से ही मुझे इस नाम से पुकारते हैं। अब देखिए क्वेश्चन है कि do you know anyone who is in defence services, it is person in the navy, army और एयरफोर्स। तो क्या आप किसी ऐसे इंसान को जानते हैं जो कि डिफेंस में सर्विस करते हैं? तो वो पर्सन, अ, वो किसमें, अ, काम करते हैं, नेवी में, आर्मी में या एयरफोर्स में? तो ये आपको खुद लिखना है। आपके रिलेटिव्स या आपके घर में ही कोई ऐसे हैं कि जो आर्मी में, एयरफोर्स या नेवी में काम करते हैं, तो उसके बारे में आपको लिखना है कि कौन है। What work do they do in the force, तो वो फोर्स में क्या काम करते हैं ये लिखना है। Would you like to join the defence services, तो क्या आप डिफेंस सर्विसेज ज्वाइन करना पसंद करते हैं? Which of the three would you like to join, the army, the navy और द एयरफोर्स। तो आप किसमें ज्वाइन करना पसंद कर, करेंगे, ठीक है, तो कौन सा, आर्मी, नेवी या एयरफोर्स, ये भी लिखना है आपको खुद। In which other jobs do people wear uniforms as in defence services. अब देखिए कौन ऐसा जॉब है, कोई भी दूसरे जॉब के बारे में आपको बताना है जिसमें कि, अ, लोग यूनिफॉर्म पहनते हैं डिफेंस सर्विस की तरह, ठीक है, डिफेंस में जैसा पहनते हैं वैसा ही। Wahida works as a doctor in the Indian navy. Wahida जो है इंडियन नेवी में डॉक्टर की तरह, डॉक्टर, अ, में यानी कि वर्क करती थी एज ए डॉक्टर, ठीक है। Can you name five other occupations in the navy, तो क्या आप फाइव अदर ऑक्यूपेशंस बता सकते हैं नेवी में, जो भी और दूसरे काम होते हैं, जैसे और क्या काम किया जाता है नेवी में, तो वो आपको बताना है।
Have you ever seen a parade? क्या आपने कभी पैरेड देखा है? तो पैरेड आपने देखा होगा, जैसे टीवी में जो है रिपब्लिक डे होता है, इंडिपेंडेंस डे होता है, उसमें भी पैरेड करवाया जाता है, उसमें देखा होगा। या आपके कोई भी अगर रिलेटिव्स या आपके घर में ही कोई अगर फोर्स में होंगे, डिफेंस में होंगे, तो आपने पैरेड ज़रूर देखा होगा। Hold a parade in your own school and try giving 36 commands. For example parade eye right, eyes right, don't move, close in, open file, can you add some more commands to this list. तो ये सारे कमांड्स हैं, ठीक है, 36 कमांड्स होते हैं जैसे, तो ये सारे आपको जैसे कि करना है। उसके बाद है talk to a doctor and find out about her his work. अब जो है डॉक्टर से आपको आप बातें करना है, ठीक है, और उनके काम के बारे में आपको पता करना है। Do you know any woman who has done something usual? तो देखिए इसमें कहा जा रहा है कि क्या आप किसी, अ, ऐसे वुमेन को जानते हैं जो कि कुछ अनयूजुअल, अ, किया हो, ठीक है, और सामान्य चीज़ ऐसा कुछ हो, ठीक है। Talk to her in the same way as we talked to lieutenant commander Wahida Prism, ठीक है। अब वाहिदा प्रिज्म के जैसा, जैसे कि ऐसे ही वाहिदा प्रिज्म जैसे वो डॉक्टर थी, तो उसी तरह से कोई ऐसी है जो कि कोई काम करती हो। Think of the questions that you will ask, तो आप सोचिए और ये आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, पूछेंगे। Find out why she has chosen that work, तो ये भी पूछेंगे, पता करेंगे उन्होंने इस वर्क को कैसे चूज़ किया। What were the difficulties she faced in her life, तो क्या-क्या डिफ़िकल्टीज उन्होंने फेस किया अपनी लाइफ में, ठीक है। तो ये सारी बातें आपको पूछनी है। तो ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो आपने पढ़ा वाहिदा प्रिज्म के बारे में कि वो एक डिफेंस ऑफिसर थी, डॉक्टर थी, ठीक है। तो बहुत ही उसके जैसा ही बनना चाहिए कि वो उसने कितना अच्छा काम किया। वो ही एक ऐसी फर्स्ट वुमेन थी जिसने कि पैरेड करवाया, ठीक है। तो ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, आप इसे अच्छे से पढ़िए और अच्छे से समझिए। और कैसा लगा आपको मेरा पढ़ाना मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और आपको जहाँ कहीं भी समझने में परेशानी हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.